तमाम अपरादियों को थाना में छुपा कर रखा गया था उनको सरयाम दारू की पुरा वहाँ पर पिलाने का काम चल रहा था एक स्वाती नाम की लर्की की गैंग ग्रेफ और उसकी हत्या करके उसकी लास को ही उसके घर में टांग दिया गया उजियार पुरकाथाना अध्यक्ष अपरादियों के संदक्चर के सुरुमा के रूप में अस्थापित हैं उनका सराब माफियाओं के साथ और जिले के कुख्यात अपरादियों के साथ साथ गाठ है समस्तिपुर्ण शहर के बीचों बीच कुछ लोग आठ दिनों से अंशन पे बैठे हैं और शायद अभी तक इन लोगों को वो मीडिया कवरेज भी नहीं मिल पाई है जिस मीडिया कवरेज के यह हगदार है यहाँ पर कुछ लोग आठ दिनों से पिछले आठ दिनों से आमरन अंशन कर रहे है और अब नौबत यह है कि उन लोगों को पानी चड़ रही है और साथी साथ उन लोगों की जो श्वास्त है वो खराब होते जा रही है अब ही हम लोग समस्तिपूर में पहुँचे हैं और इन लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि किन मुद्दों पर यह लोग यहाँ पर आमरन अंशन कर रहे हैं सबसे पहले सर क्या नाम है आपका कितने दिनों से अंसन कर रहे हैं आप 27 मार्च से जिले के पुलिसी या तंत्र में जो भरस्टा चार है उसके खिलाप साथ लोगों का भागपा माले के साथ कार्ज करताओं ने समस्तिपूर के सरकारी बस पराम में भूखर ताल अनिस्चित कालिन सुरू किया जिसकी सुचना जिला के पुलिस अधिक्षक महोद को पहले से दी दी ओई थी लेकिन भूखर ताल के दिन तक भी कोई कारवाई नहीं किया गया महत्तपुन मांगो में है कि उजियारपूर थाना के अंतरगत सेप्टमबर महीने में एक स्वाती नाम की लर्की की गैंग ग्रेफ और उसकी हत्या करके उसकी लास को ही उसके घर में टांग दिया गया ताकि उसको आत्म हत्या का रूप दिया जा सके जिसके बिरोध में हम लोगों ने वहाँ परतिबाद किया स्वैंग थाना अध्यक्ष वानील कुमार है वो उसमें सनलिप्त है आप राधियों को संडक्षन दे रहे हैं और ततकाली ने स्पीक के समक्ष भी हम लोगों ने घरा परदसन किया था वहाँ थाना का भी घरा परदसन किया गया लेकिन उसके बाबजूद भी किसी भी परकार की कोई परगती देखने को नहीं मिली नयाय की उमीद नहीं होते देख हम लोगों ने 27 मार्च से पुना भूखरताल शुरू किया लेकिन अभी तक वहाँ के थाना अध्यक्ष को नहीं हटाया गया है हम लोगों का स्वश्ट म मानना है कि उज्यारपुर के थाना अध्यक्ष को रहते स्वाती गैंग रेप और हत्या मामले में नयाय नहीं मिल सकता अभी तक सुपर्विजन रिपोर्ट को सर्वजनिक नहीं किया गया किसी भी अपराधियों की रपतारी नहीं हुई ठीक इसी तरह अनील कुमार के रहत से एक कुरबधा गाओं में गुंगी महिला के साथ रेप करने की कोशिश की गई महिला ने अपने बचाब किया और उसके बाद अपराधियों ने उसको गला घोट कर हत्या कर दिया लेकिन उस मामले में भी मुख्या अफिप्त जो अपराधी है उसकी आज तक ग्रपतारी नहीं हो सकी है तो इस तरह उजियारपुर का थाना अध्यक्ष अपराधियों के संदक्चर के सुरुमा के रुप में अस्थापित हैं उनका सराब माफियाओं के साथ और जिले के कुख्यात अपराधियों के साथ साथ गाठ है और इसको हम लोगों ने देखा जब हम 9 अक् जो अपराधी सोना चांदी के दुकान के लूट में सामिल हैं जो स्राब के बड़े भड़े धandवाज हैं ऐसे तमाम अपराधियों को वहां इकठा करके भागपा माले के उपर हमला करभाने की बरी तरी तहना चाहिक दूरा पडसiver सिरा करवाया तो पुलिस के दौरा करवाय नहीं लिया जबकि हम लोगों ने कहा कि आप थाना का सीशी की फूटेज निका लिए और पूछिए कि इन तमाम जो मास्क लगाए हुए लोग हैं मुह बांदे हुए लोग हैं इसको हम लोग को क्या था पराधी को रूप में जानते हैं तो आपके पुलिस वाले आखिर किस जानते हैं आप देख रहे हैं कि नए एस्पी के आमने के बाब जूद भी एक महिना के अंदर पांच बैंक को लूट लिया गया है अपराधियों के अंदर में डर्भाय का महौल नहीं है इसका मतलब है कि नीचे ले अस्तर पर जो ठाना अध्यक्ष लोग हैं वो अपराध सब्सक्राइब नहीं की जा रही है हम लोग की मांग है गोजियारपुर के थाना अध्यक्ष को ततकाल बरखास्त किया जाए श्वाती गैंग्रेफ बती देवी गैंग्रेफ और हत्या मामले के तमाम अभित्तों को गिरपतार किया जाए इसके अलाबे जिले में जो पढ़ भागपा माले का अंदोलन जारी रहेगा भागपा माले भी अपना एक कदम भी पीछे नहीं हटाएगी इसी के द्वारा कोई आश्वाशन दिया गया कि आप चलिए हम लोग आपके साथ मिलके कारवाई करते हैं आपने जो मांग पत्र दिया है उसको देखते हुए उसको कोई करवाई का ठोस आश्वासन नहीं कोई ठोस वरोसांने हां क अarta करते हैं देखते हैं कर्वाई करें लेकिन थाना अध्यक्ष को कब हटाएंगे कब कितने दिरों में करें अकिर सेक्से महीने हाट्या इसी संगिन कर रहे हैं यहां पर बैठे हुए हैं और शायद इस तप्ती गर्मी में यहां पर बहुत जादा प्रतारित होने के बाद यहां आए हैं देखने वाली बात यह होगी कि कब तक इनकी मांगों को नजर अंदाज किया जाएगा कब तक पुलिस वालों के उपर कारवाई की जाए